हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत। दोस्तों रक्षाबंधन की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों रक्षाबंधन का ये दिन आप सभी के जीवन में बहुत सारी खुशियां लेकर आए, इसी आशा के साथ आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि वीडियो भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है उन सभी लोगों के लिए जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के फैन हैं। दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य पर कई ढेरों सारे सीरियल बने हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में हम तीन चंद्रगुप्त मौर्य सीरियल के तीन लीड एक्टर चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें हमने शामिल किया है सोनी टीवी पर आने वाले चंद्रगुप्त मौर्य के लीड एक्टर faisal khan को, स्टार प्लस पर आने वाले सीरियल चंद्र नंदिनी के चंद्रगुप्त मौर्य और इंडियन टेलीविजन के बादशाह rajat tokas को, और वहीं पे इमेजिन टीवी पर आने वाले सबसे फेमस चंद्रगुप्त मौर्य Ashish sharma के बारे में। दोस्तों आज की इस वीडियो में जानेंगे इन सभी की सैलरी, एज के बारे में और वहीं पे इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इसलिए जल्दी स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि और भी इंटरेस्टिंग अपडेट्स आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। और अगर आप मेरे साथ instagram पर जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों बात करते हैं faisal khan के बारे में। तो दोस्तों faisal khan के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इंडियन टेलीविजन में उनसे अच्छा उनसे अच्छा डांसर कोई हो ही नहीं सकता, क्योंकि दोस्तों एक डांसर के रूप में जहां पर उन्होंने झंडे गाड़े हैं, वहीं पे एक एक्टर के रूप में भी उन्होंने कोई जगह नहीं छोड़ी है। जहां पर पहले महाराणा प्रताप में अपना प्रताप दिखाने वाले faisal khan ने सभी के दिलो दिमाग पर राज कर लिया, और उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य सीरियल में जब उनकी एंट्री हुई तो लोग काफी ज्यादा शॉक हो गए, क्योंकि किसी ने भी नहीं सोचा था कि इक्कीस साल के faisal khan एक चंद्रगुप्त मौर्य के रोल में देखने को मिलेंगे। दोस्तों इसका कारण ये था क्योंकि पोरस सीरियल का सेकंड पार्ट माना जा रहा था चंद्रगुप्त मौर्य को, और सभी को लग रहा था कि कोई बड़ा एक्टर आएगा चंद्रगुप्त मौर्य के रोल में, जिसमें सभी ने आशा लगाई थी कि लक्ष्य लालवानी फिर से एक बार हमें चंद्रगुप्त मौर्य के रोल में देखने को मिल सकते हैं। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं हुआ। लेकिन जब faisal khan आए तो भी फैंस को काफी ज्यादा खुशी हुई, क्योंकि एक बार फिर से उनका प्रताप हमें चंद्रगुप्त मौर्य के रोल में देखने को मिला। दोस्तों बता दूं कि इनकी पर डे की सैलरी बात करें तो ये लगभग चंद्रगुप्त मौर्य सीरियल से ही पैंतीस से चालीस हजार रुपए पर डे की लिया करते थे, क्योंकि दोस्तों faisal khan काफी लंबे समय बाद फिर से टीवी स्क्रीन पर लौटे थे एक एक्टर के किरदार में, क्योंकि उनसे पहले उन्होंने कई सारे डांसिंग शोज जरूर किए, लेकिन एक्टर के तौर पर चंद्रगुप्त मौर्य का किरदार निभाया और पैंतीस से चालीस हजार रुपए उन्होंने पर डे के लिए। लेकिन दोस्तों लास्ट टाइम पे उनके साथ काफी ज्यादा गलत हुआ, ये कहें तो हम गलत नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों लास्ट टाइम पे जब युद्ध का सीन फिल्माया जा रहा था उस समय वे घुड़सवारी करते वक्त घोड़े से गिर गए, जहां पर उनके पैरों में इंजरी हो गई, जिसके कारण वे लास्ट सीन को शूट नहीं कर पाए और सीरियल का सबसे इंपॉर्टेंट सीन ही थोड़ा सा खराब हो गया। जहां पर आपने गौर किया होगा सोनी टीवी चंद्रगुप्त मौर्य पे सीरियल में दिखाया गया था कि लास्ट टाइम पे आचार्य चाणक्य चंद्रगुप्त से ज्यादा युद्ध करते हुए दिखाते हैं। इसका यही कारण था क्योंकि faisal khan उस समय युद्ध करने के और शूटिंग करने के हालत में नहीं थे। दोस्तों अगले नंबर पे बात करते हैं इमेजिन टीवी वाले चंद्रगुप्त मौर्य यानी Ashish sharma के बारे में। दोस्तों इनके बारे में क्या कहने, सिया के राम हो, चाहे रंगरसिया हो, चाहे पृथ्वी वल्लभ हो और चाहे चंद्रगुप्त मौर्य, हर एक सीरियल में ये अपना बेस्ट देते हैं। और मात्र पैंतीस साल की उम्र में इन्होंने इतने अलग अलग किरदार निभाए, इतने अलग अलग लुक्स लिए हैं, शायद कोई और एक्टर नहीं होगा जिन्होंने इतना काम किया हो अलग अलग लुक्स के साथ, अलग अलग एक्टिंग के साथ। तो ऐसे में दोस्तों Ashish sharma को कई बड़े एक्टर्स में गिना जाता है टेलीविजन के, और वहीं पे कई वेब सीरीज में भी एक काम कर चुके हैं। दोस्तों जहां पर पृथ्वी वल्लभ में इन्होंने लास्ट काफी शानदार किरदार निभाया था और लोगों को पसंद आया था, अलग अलग लुक्स इसमें उनके नजर आए थे और ये काफी ज्यादा हैंडसम है, हम सभी को पता है इस बात के बारे में। तो तो ऐसे में दोस्तों इनकी सैलरी के बारे में बात करें तो इनकी सैलरी पृथ्वी वल्लभ सीरियल के समय ऐसी बताई जा रही थी कि इनकी सैलरी लगभग चालीस से पैंतालीस हजार रुपए थी पर डे की, क्योंकि पृथ्वी वल्लभ जो सीरियल था वह काफी हाई बजट सीरियल था जिसमें बड़े वी एफ एक्स का इस्तेमाल किया गया और वहीं पे कई और वहीं पे ऑन लोकेशन भी काफी ज्यादा काम किया गया। ऐसे में सीरियल काफी ज्यादा शानदार था, लेकिन शायद ज्यादा समय तक वे टेलीविजन पर टिक नहीं पाया, इसलिए उसे कुछ ही एपिसोड्स के बाद खत्म कर दिया गया, क्योंकि एक्सपेक्टेशन थी कि इस सीरियल ज्यादा चलेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और सीरियल को लिमिटेड एपिसोड तक रखा गया ताकि इसे और भी ज्यादा बेहतरीन बनाया जा सके और वहीं पे लोगों के दिलो दिमाग पर ये सीरियल राज कर सके। अब दोस्तों अगले नंबर पर बात करते हैं हम इंडियन टेलीविजन के बादशाह यानी rajat tokas के बारे में। दोस्तों अकबर का किरदार हो, चंद्रगुप्त मौर्य का किरदार हो, पृथ्वीराज चौहान का किरदार हो, चाहे कोई भी हिस्टोरिकल किरदार क्यों ना हो, rajat tokas ने लगभग सभी किरदार निभाए हैं। और आज भी इसी कारण इन्हें सत्ताईस वर्ष की उम्र में टेलीविजन का बादशाह कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने सारे हिस्टोरिकल सीरियल किए हैं। लगभग जब भी कोई भी हिस्टोरिकल सीरियल आने वाला होता है टेलीविजन पर, सबकी एक्सपेक्टेशन होती है कि rajat tokas इसमें आए तो मजा आएगा। लेकिन दोस्तों लंबे समय से वे टेलीविजन पर नजर नहीं आए हैं, क्योंकि हाल ही में उन्होंने खुद के सोशल मीडिया अकाउंट पर इसके बारे में खुलासा किया कि वह कुछ बड़ा करना चाह रहे हैं, जिसके बारे में वह पोस्ट डालते रहते हैं instagram पर। आप अगर उनसे जुड़े हुए हैं तो आपने जरूर देखी होगी। तो ऐसे में दोस्तों उनकी पर डे की सैलरी की बात करें तो ये इंडियन टेलीविजन के सबसे बड़े एक्टर्स में से और सबसे ज्यादा पैसे कमाने वाले एक्टर्स में से एक है, क्योंकि इनकी पर डे की सैलरी की बात करें तो दोस्तों सत्तर हजार से एक लाख रुपए तक ये पर डे का चार्ज कर लेते हैं। दोस्तों इन्होंने नागिन सीरियल में लास्ट एक नाग का किरदार निभाया था जिसका नाम था विक्रांत। उस समय भी इन्होंने पर डे की सैलरी साठ हजार से सत्तर हजार ली थी, जबकि नागिन सीरियल में उस समय ज्यादा ये हाईलाइट नहीं थे। हालांकि आगे इनका इंपॉर्टेंट रोल हो गया था, क्योंकि rajat tokas जिस सीरियल में आते हैं उसमें पब्लिक इनको इतना ज्यादा पसंद कर लेती है कि इन्हें इंपॉर्टेंट रोल देना ही पड़ता है। तो ऐसे में दोस्तों हिस्टोरिकल सीरियल से लेके हर एक किरदार इन्होंने निभाया है और पर डे का सत्तर हजार से एक लाख रुपए चार्ज तक ये ले लेते हैं। दोस्तों मात्र सत्ताईस साल की उम्र में इन्होंने इतने सारे किरदार निभाए और आज भी लोगों के दिलो दिमाग पर राज करते हैं। अब दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपका फेवरेट कौन है, क्योंकि पैसे तो शायद इनको सभी को मिलते हैं बराबर के ही, लेकिन लोगों का प्यार जो जनता का प्यार होता है वह किसको सबसे ज्यादा मिलता है, आइए इस वीडियो में देखते हैं। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइए और instagram पर भी अपने ओपिनियन मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और भी अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। अगले वीडियो फिर से लौटूंगा, जब तक लिए thank you दोस्तों।